वैसोद हम नए PC बिल्ड करते ही रहते हैं लेकिन आज हमें गेमिंग PC बिल्ड कर रहे हैं जो अंडर 60 थाउजन है तो इसमें हम यूज करेंगे गीगाबैट का मदरबोर्ड गीगाबैट का ग्राफिक कार्ड कुरुशल NVMe SSD एडेटा की 16GB RAM गीगाबैट की पावर सप्लाई और इंटेल का Core i7 प्रोसेसर और गीगाबैट की केबिनेट तो हम शुरुवात करते हैं इसके लिए इसमें हम दो NVMe SSD लगा सकते हैं दो RAM लगा सकते हैं और साटा के लिए में पोर्ट दिये गए हैं दो बोड़ यहां पर है दो पोर्ट यहां पर है तो हम इस पर प्रोसेसर एडे करेंगे इसमें देखे इसका साइज भी बिल्कुल अलग है चोक और नहीं प्रोसेसर आप देख सकते हैं यह चोक और वाला प्रोसेसर नहीं है कि 12700 अब आम इसमें 16gb की इसमें रेम इंस्टोल करेंगा जो 32 MHz है अब हम ग्राफिक काड को निकालेंगे यह हमारा किगावाइट का 710 ग्राफिक काड़ देखिए प्रोसेसर लगा दिया है रेम लगा दिया है और ग्राफिक काड़ भी लगा दिया है अब हम इसका डिस्प्ले चेक करेंगे तो डिस्प्ले चेक करने के लिए मुझे इसके लिए चीए पावर सप्लाई तब हम पावर सप्लाई को ओपन करेंगे करेंगे कर दो कर दो कि वेल्ट जनेरेशन में जो प्रोसेसर फेन भी बहुत एंटिक क्वालिटी वाला है बहुत अच्छा फेन ने कोपर का नीची दिया गया है देखिए आप इसमें और वायरी बहुत जाद अच्छे इसके क्या डिजाइन दिया शांदार वाला डिजाइन है कि तो अब इसको लगा देंगे अच्छा अच्छा है यह मैंने फैन लगा दिया है इसका अब आम इसमें एंवी में स्टोल करेंगे जो की मेरे पास 500gb की है कुर्शल कंपणी की है बहुत ही अच्छी कंपणी है वैसे मैं कोई पर्मोशन नहीं कर रहा हूं यह अब आप इसमें स्टोल करेंगे अब यह 500gb की है और यह मैं इसमें स्टोल कर रहा हूं कि यह इसका लोक लगा देंगे इन विमी का जिससे की वह लेनी यह लोक लग गया है अब हम इसमें पूरा इसको चेक करेंगे एक बड़ यह पीसी मेंने ओन कर दिया है यह देकि फेन गुम रहे हैं इसके अब हम इसको असंबल करेंगे तो यह हमारा पीसी तयार हो चुका है इंटल i7 12th generation स्वलाजी भी रैम ग्राफिक कार्ड के साथ में है और कुरूशल की हमने इसमें एन विमी एससटी लगाई है बिल्कुल रेडी हो चुका है बहुत ही फास्ट कंप्यूटर है बहुत जादा फास्ट है गेमिंग के लिए आपने अभी तक अगर मेरा चैनल सब सब्सक्राइब कर सकते हैं हम इस तरह के बहुत सारे PC बनाते हैं अगर आपको भी अपना PC को भी बिल्ड करवाना है तो आप मेरी दुकान पर आ सकते हैं मेरा डर से बनाए कंपटर जी 73 ग्राउंड फ्लोर राइसर पलाजा जैपूर थैंक्स पूर वाचिंग